हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस नई वीडियो में, जिसमें मैं आप सभी के लिए Tord Palander की थ्योरी को डिस्कशन करने वाला हूं। ये एक इकोनॉमिस्ट थे, स्वीडिश, स्वीडन के इकोनॉमिस्ट, स्वीडिश इकोनॉमिस्ट, जिन्होंने लोकेशन थ्योरी अपनी प्रोपाउंड की है। जितनी भी थ्योरीज आपको दिखाई दें industrial location theories, तो उनका जो मुख्य मुद्दा है इस थ्योरी को प्रोपाउंड करने का, अपनी अपनी थ्योरी को प्रोपाउंड करने का, वो ये है कि उस लोकेशन को फाइंड करना जहां पर अगर आप इंडस्ट्री को एस्टेब्लिश करते हैं उससे मैक्सिमम प्रॉफिट हो। तो मेन कंसर्न क्या है, मेन मुद्दा यह है कि उस जगह को ढूंढा जाए जिसकी जहां पर आप इंडस्ट्री को लोकेट करेंगे तो उससे आपको मैक्सिमम मुनाफा हो सके, ज्यादा से ज्यादा मुनाफा हो सके। अब इस बात को ढूंढने के लिए अलग-अलग स्कॉलर ने अलग-अलग बातें कही है। जैसे वेबर ने कहा है कि अगर आप जब सबसे कम जहां पर न्यूनतम परिवहन लागत होता है, मिनिमम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, वहां पर आप इंडस्ट्री लगा दो, सबसे ज्यादा फायदा होगा। डीएम स्मिथ ने कहा कि नहीं, जहां पर कॉस्ट में और रेवेन्यू में मैक्सिमम डिफरेंस होगा वहां पर इंडस्ट्री लगा दो, मैक्सिमम बेनिफिट होगा। इस तरीके से सबने अपनी अपनी अलग-अलग बातें कही हैं। उसी तरीके से Tord Palander भी हैं। तो Tord Palander ने क्या बात कही थी, इसको डिस्कशन हम करेंगे इस वीडियो में। आपको जिस जिस टॉपिक में प्रॉब्लम होती है आप मुझे बताते चलें, मुझे जब जब समय लगेगा मैं तब तब आपके लिए ये लोकेशन theories लेकर के आता रहूंगा। और ये सारी जो थ्योरीज मैं आपके लिए लेकर के आ रहा हूँ, और साथ ही पीवाईक्यूज भी मैं स्पेशल क्लास में, अकेडमी स्पेशल क्लास में डिटेल में डिस्कस करता हूँ, तो आपके लिए आपके 80 प्लस क्वेश्चन के टारगेट को अचीव करने में बहुत हेल्प करेगी। ठीक है, नवंबर अभी होने जा रहे मई 2020 के एग्जामिनेशन में बहुत हेल्पफुल रहने वाले हैं। तो ये मेरी प्रोफाइल है अनअकैडमी पर, तो इस पर आप जा करके मुझे फॉलो कर सकते हैं। ये प्रोफाइल है ये भी। और मैंने दो नए कोर्सेज लॉन्च किए हैं, आपको मैं बता दूं, ठीक है। ये प्लस कोर्सेज हैं जो कि स्टार्ट हो चुके हैं, अपकमिंग नहीं है, ये आज से स्टार्ट हो चुके हैं। स्पेशल कोर्स ऑन ज्योग्राफी, सुबह इसकी क्लास होती है 7:30 बजे सुबह, और ये detailed course on geography of India part 1, इसकी क्लास इवनिंग में 6 बजे होती है। ठीक है, इसके अलावा ये कुछ प्रीवियस कोर्सेज भी हैं जिनको आप देख सकते हैं। और आपको अगर अनअकैडमी प्लस सब्सक्राइब करना है, ये तो हमारी प्रीवियस क्लासेस हैं, फ्री क्लासेस, और डेली फ्री क्लासेस में दो फ्री क्लासेस लेता हूँ, उनको आप जाकर देख सकते हैं अनअकैडमी प्लस पर और डेली ज्वाइन कर सकते हैं। ये मेरा रेफरल कोड है Geography_with_Ankit, इसको अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। 6 से 12 महीने तक का ही सब्सक्रिप्शन प्लान लीजिएगा, इससे पहले कम का मत लीजिएगा। ठीक है, ये मेरे बारे में कुछ बातें आपकी किसी काम की नहीं है, आप देख सकते हैं। सुबह की टाइमिंग मैंने आपको बता दी, ये शाम की टाइमिंग है। स्पेशल क्लास डेली होती है 11 से 12 के बीच में, और फिर एक होती है 1 से 2 के बीच में। ये दो फ्री वाली क्लासेस हैं जिसमें हम 17 सालों के पीवाईक्यूज को पीवाईक्यूज को हम डिस्कशन कर रहे हैं सत्रह सालों के। इस बात को ध्यान देना और ज़रूर से क्लास में उपस्थित होना। बढ़ते हैं अपने कंटेंट की तरफ और मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं ताकि आपको सारी चीज़ें बेहतर तरीके से विजिबल हों। ठीक है, चलिए। तो Tord Palander की जो थ्योरी है इंडस्ट्रियल लोकेशन की, मुद्दा क्या है कि उस लोकेशन को ढूंढना जहां पर इंडस्ट्री को अगर लगाएं तो सबसे ज्यादा मुनाफा हो। इनकी थ्योरी को देखो, मार्केट एरिया अप्रोच भी कहते हैं। मार्केट एरिया अप्रोच का मतलब क्या होता है, और हिंदी इंग्लिश दोनों में है नोट्स, नोट्स हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। अगर आपको ये नोट्स डाउनलोड करने हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल डाउनलोड कर लेना, मतलब उससे कनेक्ट हो जाना टेलीग्राम चैनल डाउनलोड करके प्ले स्टोर से। और टेलीग्राम चैनल से आप कैसे जुड़ेंगे तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हैं, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो मार्केट एरिया अप्रोच का मतलब होता है, हिंदी इंग्लिश दोनों में है, जैसा मैंने आपको भी बताया, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली। इस एरिया का जो मुख्य मुद्दा ये होता है, मार्केट एरिया अप्रोच में बात ये की जाती है कि सभी जो फर्म है, जितनी भी फर्म है, उनके प्रोडक्शन आइडेंटिकल है। प्रोडक्शन उनका एक समान कॉस्ट होती है, प्रोडक्शन कॉस्ट कहीं पर भी आप अगर लगाएं तो प्रोडक्शन कॉस्ट एक समान है सभी जगह पे जो डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो इस उस लोकेशन को चूज करने के लिए जहां पर सबसे ज्यादा मुनाफा होता है, तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, each seller seeks to control largest possible market area. तो इसके लिए जरूरी है कि आप सबसे ज्यादा अगर प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो जो सेलर है उसको अपने प्रोडक्शन पॉइंट से ज्यादा से ज्यादा मार्केट एरिया को अप्रोच करना होगा। ये मार्केट एरिया अप्रोच है। यानी कि अब देखिए बड़े क्षेत्र में इस पॉइंट पर मान लीजिए प्रोडक्शन हो रहा है, इस पॉइंट पर अगर प्रोडक्शन हो रहा है तो कितनी दूर से लोग इसको खरीदने के लिए आएंगे, तो जितनी दूर से इसको लोग खरीदने के लिए आ रहे हैं तो वो उसकी बाउंड्री हुई, जाहिर सी बात है, ठीक है। तो यानी कि इसकी जो पहुंच है, मार्केट एरिया इसकी अप्रोच है, वो बहुत दूर तक है। अब काफी दूर के लोग इसको, इस पॉइंट के लोग भी इसको खरीदने के लिए क्यों आ रहे हैं? मान लीजिए एक पॉइंट, एक प्रोडक्शन पॉइंट ये है, ये है ए और ये है बी, इसका जो बाउंड्री है, अप्रोच है, वो इतनी है। आप खुद ही बताइए इन दोनों में किसकी पहुंच ज्यादा है, मार्केट एरिया अप्रोच किसकी है? तो बी पॉइंट की ज्यादा अप्रोच है। आप इसको कह सकते हैं कि एक फर्म ये है, एक फर्म ये है। अब क्यों है इसकी ज्यादा अप्रोच, क्यों है, आप सोच सकते हैं। तो यहाँ पर जाहिर सी बात है इसको कम कॉस्ट में ये चीजें दे रहा होगा, यहाँ पर कॉस्ट ज्यादा होगी। चाहे अगर यहाँ पर जो प्रोडक्शन पॉइंट है उसकी कॉस्ट, प्रोडक्शन कॉस्ट चाहे कम हो, लेकिन ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट हो सकता है कि हाई हो, इसलिए यहाँ पर इसकी अप्रोच बहुत कम है। तो Tord Palander कहते हैं, या मतलब इस तरीके की जो अप्रोच है जिनमें ज्यादा से ज्यादा मार्केट एरिया को एक्वायर करना होता है, उस तरीके की अप्रोच को हम मार्केट एरिया अप्रोच कहते हैं। यही बात इसमें कही गई है, ठीक है।
The position and extent of will uh, of which will be influenced by consumer behavior and by location decision of other firm. ठीक है, अब ये जो मार्केट एरिया है कितना ज्यादा बड़ा होगा, ये कितना एक्सटेंड करेगा, ये कंज्यूमर के बिहेवियर पर निर्भर करता है, वो आएगा या नहीं आएगा। लोकेशन पर निर्भर करता है, डिसीजन ऑफ द फर्म, किस जगह पर आपने लोकेशन लगाई, फर्म की लोकेशन लगाई है, इसके डिसीजन पर निर्भर करता है। तो spatial pattern of a plant location and market area is thus a product of variation from place to place in demand of location interdependence of firm. इसलिए आप कह सकते हैं कि जो प्लांट लोकेशन और मार्केट एरिया है वो स्थानिक पैटर्न है। इस प्रकार जो फर्म है इसकी लोकल इंटरडिपेंडेंस होती है, मांग में जगह जगह विविधता एक उत्पाद है। ये आपकी इस भाषा को आप अभी थोड़ी देर में समझ जाएंगे। अब Tord Palander की थ्योरी पर अगर हम चलते हैं, क्योंकि मार्केट एरिया अप्रोच की इनकी थ्योरी है, तो जाहिर सी बात है इन्होंने भी अपनी थ्योरी में क्या बात कही होगी, इसको इस कॉन्सेप्ट को समझने के बाद आप समझ गए हैं, इन्होंने कही होगी कि ज्यादा से ज्यादा एरिया को एक्वायर करो तभी जाकर आपको फायदा होगा। तो ये एक स्वीडिश इकोनॉमिस्ट थे, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखना। Tord Palander ने अपनी थ्योरी industrial Location Theories को 1935 में पब्लिश किया था और इन्होंने एक दो फंडामेंटल क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया था जिनका ये जिनको थियोरेटिकली अप्रोच करके ये उनका आंसर देने की कोशिश कर रहे थे और जिसकी वजह से इन्होंने पता लगाया, मतलब जिसमें इन्होंने इन क्वेश्चन का आंसर देकर के पता लगाने की कोशिश करी कि इंडस्ट्री के लिए बेस्ट पॉसिबल लोकेशन क्या हो सकती है। और इन्होंने पांच पॉसिबल लोकेशंस के बारे में बताया है जिनका आप अभी उनके बारे में थोड़ी देर में सीख जाएंगे। सबसे पहला ये कहते हैं कि गिवन द प्राइस, अगर प्राइस गिवन है और location location and price given है of material and of the market, तो कहां पर प्रोडक्शन पॉइंट होगा, कहां पर प्रोडक्शन किया जाएगा, यह आपके लिए एक मुद्दा होगा। ठीक है, सामग्री, बाजार और कीमत और स्थान को देखते हुए उत्पादन कहाँ होगा, एक क्वेश्चन ये है इनका। दूसरा, उत्पादन की जितनी जगह होती है, उत्पादन की जगह है, प्रतिस्पर्धी स्थितियों, कारखानों की लागत और परिवहन दरों को देखते हुए कीमत उस क्षेत्र की सीमा को कैसे प्रभावित करती है जिसमें निर्माता अपना माल बेच सकता है। इस बात को आप ऐसे समझिए, यहाँ पर ये कहना चाह रहा है कि वह एरिया यानी कि जो गिवन प्रोडक्शन प्लेस है या फिर कॉम्पिटिटिव कंडीशन है, फैक्ट्री कॉस्ट है या ट्रांसपोर्टेशन रेट है, ये कैसे करके टोटल प्राइस को इफेक्ट करते हैं जिसकी वजह से इसका एरिया एक्सटेंड होता है या तो या तो फिर वो सिकुड़ता है। ठीक है, अब इसका मतलब क्या है और कहां तक which the producer can sell his good. अब इसको आप जरा इससे समझिए।
ठीक है, मैं अपने इस इमेज को थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। ये लीजिए, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये प्रोडक्शन पॉइंट है ए, ये प्रोडक्शन पॉइंट है बी। ठीक है, इस एक्सिस पर अगर आप ऊपर बढ़ते हैं तो यहाँ पर प्राइस हाई हो रहा है, और इस एक्सिस पर अगर आप आगे बढ़ रहे हैं तो फर्म से या फिर इधर या तो फिर इधर, लेफ्ट या राइट में या तो फिर लेफ्ट में, लेफ्ट और राइट दोनों तरफ डिस्टेंस बढ़ती है। डिस्टेंस बढ़ती है प्रोडक्शन पॉइंट से तो जाहिर सी बात है उसको क्या देना पड़ेगा। अगर मान लीजिए ये प्रोडक्शन पॉइंट है और यहाँ से कोई व्यक्ति खरीदने के लिए इसको आएगा तो क्या ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट नहीं देना पड़ेगा? जाहिर सी बात है देना पड़ेगा। और यहाँ से अगर कोई व्यक्ति आएगा तो उसको ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट नहीं देना पड़ेगा, देना पड़ेगा। और इस पॉइंट से अगर वह इस पॉइंट पर जाएगा तो बहुत ज्यादा ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट देना पड़ेगा, जो कि एक बेवकूफी भरा काम है, है ना। तो यहाँ पर आप देखें, मैंने आपको अभी क्या कहा था कि कंपटीशन, कॉम्पिटिटर जो होता है वह निर्धारित करता है कि इसका क्षेत्र कितना होगा, कहाँ तक कोई एक फर्म अपना ट्रांसपोर्टेशन बेचे, अपना गुड्स उसको बेचेगा, यह कंपटीशन से निर्धारित होता है। जैसे कि देखिए अभी आप देखें यहाँ पर बी है, प्रोडक्शन पॉइंट बी है, प्रोडक्शन पॉइंट ए है, इनका एरिया अपना डिफाइंड है। ये जो वर्टिकल लाइंस आपको दिखाई दे रही हैं ये क्या दिखा रही हैं? ये दिखा रही हैं प्राइस, प्राइस एट पॉइंट। यहाँ पर देखो लिखा हुआ है प्राइस एट पॉइंट को ये शो कर रही है, यानी कि जितना उत्पादन इस प्रोडक्शन पॉइंट पर किसी उत्पाद को उस, उसको उत्पन्न करने में, उसको बनाने में, जैसे मान लीजिए यहाँ पर पेन का प्रोडक्शन हो रहा है, यहाँ पर इसको बनाने के लिए जो खर्चा आया है वो खर्चा मान लीजिए पांच रुपए है, कोई पेन हो सकता है। और यहाँ पर कितना खर्चा आया है इसके अनुसार यहाँ पर देखो, यहाँ पर कम है, इतना ही है केवल, तो मान लीजिए यहाँ पर वह खर्चा तीन रुपए है। प्रोडक्शन पॉइंट पे यहाँ पर ज्यादा है, यहाँ पर भी देखो यहाँ पर ज्यादा है, यहाँ पर कम है। अब देखिए इसमें जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लगेगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कैसे लगेगा? अगर बी से आप जैसे जैसे आप राइट लेफ्ट में जाएंगे या फिर राइट में जाएंगे तो क्या आप ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? जाहिर सी बात है इस पॉइंट पर आएंगे तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम होगा, इस पॉइंट पर जाएंगे तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगा, इस पर जाएंगे और बढ़ेगा, और दूर जाएंगे और बढ़ेगा। तो वैसे इधर भी जाइए, इधर पे जाएंगे तो इस पॉइंट से बी पॉइंट पर आने में ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट देना पड़ेगा, यहाँ पर और ज्यादा देना पड़ेगा, यहाँ पर और ज्यादा देना पड़ेगा, इस पॉइंट पर आएंगे तो और ज्यादा, इस पॉइंट पर आएंगे और ज्यादा, है ना। तो इसीलिए ये जो ऊपर आपको ये ग्रेडियंट लाइन दिखाई दे रही है, ये क्या दिखाई दे रही है? ये इसमें ऐड हो गया है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, ये फ्रेट चार्ज को दिखा रही है, फ्रेट कॉस्ट को दिखा रही है। फ्रेट कॉस्ट का मतलब होता है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, यानी कि भाड़ा चार्ज, परिवहन मूल्य। अब इसमें देखिए जो टोटल ओवरऑल कॉस्ट है वो ऐड हो चुकी है, यानी कि आप कहें जो फाइनल फाइनल कॉस्ट होती है, फाइनल कॉस्ट, इसमें आप जोड़ सकते हैं क्या, इसमें आप जोड़ सकते हैं production cost plus freight cost, freight charge, या फिर आप इसको कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर कितना कॉस्ट हुआ है और फिर इसमें भाड़ा कितना लगेगा, इन दोनों को अगर आप जोड़ देंगे तो फाइनल कॉस्ट आपकी निकल के आएगी। तो इस पॉइंट पर फाइनल कॉस्ट देखिए ए पॉइंट पर सबसे कम होगी, है ना। ए और ए डैश क्या है, ये प्राइस की प्रोडक्शन कॉस्ट है। बी और बी डैश क्या है, ये इस प्रोडक्शन कॉस्ट है। अब यहाँ से थोड़ा थोड़ा और दूर जाते रहेंगे तो प्रोडक्शन कॉस्ट के साथ साथ इन्हें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी देनी पड़ेगी। और यहाँ पर ये एक ऐसा पॉइंट आएगा जहाँ पर ए और बी इन दोनों के जो कॉस्ट है वो इंटरसेक्ट करेंगे। वो मान लीजिए वो एक्स हो सकता है। अभी आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये एक्स क्या है, ये इंटरसेक्ट क्यों कर रहे हैं, तो इसको मैं आपको एग्जांपल दे करके समझाता हूँ। देखिए आप इसको आप ध्यान से समझना। मान लीजिए यहाँ पर कोई भी सामान है जिसका उत्पादन हो रहा है, आप अज्यूम कीजिए कि उसका जो प्रोडक्शन पॉइंट है यहाँ पर वो पचास रुपए है, ठीक है। और यहाँ पर आप अज्यूम कीजिए उसका प्रोडक्शन पॉइंट किसी भी पॉइंट का, ये मान लीजिए समान रूप से उत्पादन कर रहे हैं, ठीक है, एक ही चीज ये उत्पादन कर रहे हैं और यहाँ पर उसका उत्पादन का रुपए भी तीस रुपए आता है। लेकिन आप जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं तो इसका जो प्रोडक्शन पॉइंट है, जैसे जैसे आप आगे बढ़ रहे हैं, ये तो प्रोडक्शन कॉस्ट है, लेकिन इस पॉइंट पर जाने पर इसे आप कह लीजिए कि चालीस रुपए फ्रेट कॉस्ट देना पड़ेगा इस पॉइंट पर। यहाँ पर दस रुपए, यहाँ पर बीस रुपए, यहाँ पर तीस रुपए, यहाँ पर चालीस रुपए देना पड़ेगा। तो तीस रुपए तो इसका बेस हो गया जो ये प्रोडक्शन का है ही, और चालीस रुपए इसका यहाँ पर यहाँ से लेकर के आने में, ठीक है, यहाँ से अगर कोई व्यक्ति एक्स पॉइंट से अगर व्यक्ति बी तक जाएगा तो उसको चालीस रुपए तो भाड़ा देना पड़ेगा, तीस रुपए का वह है ही। टोटल कितना खर्चा आ गया, टोटल सत्तर रुपए आ गया, है ना। वैसे ही अगर आप यहाँ पर देखें, अगर कोई व्यक्ति एक्स पर रहता है और वो ए पर जाना चाहता है तो उसको इतना तो पहले चार्ज देना पड़ेगा, ये तो पहले उसका बेस है, प्रोडक्शन कॉस्ट है। लेकिन अगर आप आगे जाएंगे थोड़ा सा और यहाँ पर रहते हैं तो आपको ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी देना पड़ेगा। और ये ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट क्योंकि इसकी तुलना में देखिए पास है ये दूरी, ये जो दूरी है इस दूरी की तुलना में कम है, इसलिए यहाँ पर ट्रांसपोर्ट कॉस्ट बीस देना पड़ेगा, बीस रुपए। तो पचास और बीस तब भी सत्तर रुपए हो गए, पचास रुपए इसका बेस और ये बीस रुपए इसका फ्रेट कॉस्ट यानी कि भाड़ा जो चार्ज है वो। तो ये एक्स वो पॉइंट होता है जहां पर ए पॉइंट से ए पॉइंट पर अगर आप जाएं सामान लेने, चाहे आप बी पॉइंट पर लेने जाएं, तो दोनों पर ही बराबर आपको खर्चा देना होगा। ये वो पॉइंट है जिसको आप कहते हैं कि एक्स पॉइंट है, इन दोनों के बीच में इंटरसेक्ट। तो Tord Palander की जितनी भी कॉन्सेप्ट इन्होंने पांच पॉसिबल लोकेशन बताई हैं, पांचों की पांच लोकेशन में आपको कुछ ऐसे इंटरसेक्ट वाले पॉइंट दिखेंगे। अब ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट क्या है वो मैंने आपको समझा दिया, जहां पर दोनों के प्राइसेस सेम होते हैं उस पॉइंट से चाहे आप बी में जाओ चाहे आप ए में जाओ, आपको बराबर रुपए देने पड़ेंगे, ठीक है। और मान लीजिए इसी के अनुसार इसी के अनुसार किसी क्षेत्र का, किसी भी प्रोडक्शन पॉइंट का उसका एरिया डिफाइन होता है। जैसे देखो यहाँ पर अभी बात कही थी ना, हम वापस से फिर इस पर आते हैं। यहाँ पर क्या लिखा है, गिवन प्लेस है प्रोडक्शन का, competitive condition, factory cost, transportation rate, price, ये सारे के सारे इफेक्ट करते हैं प्राइस को, जिससे कि किसी रीजन का एरिया डिफाइन होता है। अब आप खुद ही देखिए यहाँ पर ये बी में प्रोडक्शन पॉइंट कम था ए की तुलना में, तो इसमें अगर धीरे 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 करके अगर चालीस रुपए ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट हो गया तब भी ये इतने बड़े एरिया को इसने कवर कर लिया है। क्यों? क्योंकि इसका प्रोडक्शन पॉइंट ही, प्रोडक्शन कॉस्ट ही कम है, इसका प्रोडक्शन कॉस्ट वैसे ही हाई है, तो बीस रुपए अगर इसमें फ्रेट चार्ज भी लगा तब भी ये इसके चालीस रुपए फ्रेट कॉस्ट लगने के बराबर होगा। समझ रहे बात? तो इसकी वजह से इसमें जो कंपटीशन है वो कंपटीशन इसका कम है। इतने बड़े एरिया को देखिए इसने एक्वायर करके रखा हुआ है। वहीं जो ए वाला प्रोडक्शन रीजन है वो केवल इतने एरिया को एक्वायर करता है। तो कोई प्रोडक्शन पॉइंट या फर्म कितने एरिया को एक्वायर करती है, तो ये सभी बातें उसमें निर्भर करती हैं। ये इनकी सेपरेशन लाइन है, या फिर आप कह सकते हैं कि इस पॉइंट पर बी पर अगर आप जाएं तो भी और ए पर जाएं तो भी दोनों में बराबर आपको कॉस्ट देनी पड़ेगी। इसके अलावा यहाँ पर इसी बात को मैंने समझाया है जो अभी पीछे मैंने आपको समझाई। ये सबसे पहले देखते हैं कि मार्केट एरिया को डिफाइन करते हैं टू डिटरमाइन बाउंड्री। जो बाउंड्री है between two for two market area, दोनों मार्केट एरिया के बीच में सबसे पहले बाउंड्री निर्धारित होनी चाहिए कि कहाँ पर कोई फर्म कितनी दूर तक वो अपना आधिपत्य स्थापित कर सकती है, यानी कि कितनी दूर तक उसकी जो ये पहुंच है वो होगी, उसके एरिया कहाँ तक होगा, इसको डिफाइन करने के लिए वो एक इस तरीके से इलस्ट्रेशन अपना करते हैं। ये अपना एक सिंपल केस लेते हैं दो फर्म का, जिसमें कि जो कि दोनों के दोनों फर्म सेम प्रोडक्ट बना रही हैं एक लीनियर मार्केट में। इसको आप नीचे पीछे जो फिगर है उससे आप समझ सकते हैं, फर्म ए एंड बी। ये serving market, serving a market distributed along the horizontal axis of diagram. यहाँ पर ये इतनी दूरी को क्या कर रहे हैं, सर्व कर रहे हैं। देख रहे हैं आप इस पूरे रीजन में ये अपना प्रोडक्ट को और सेम प्रोडक्ट ये बना रहे हैं, सर्व कर रहे हैं, ठीक है। और इसमें आगे देखिए द प्लांट कॉस्ट, जिसको आप प्राइस भी कह सकते हैं, charge for the product at source is vertical distance A and A dash for firm A और B B dash for firm B. यानी कि ये जो वर्टिकल लाइन है A, A dash, B, B dash, ये प्रोडक्शन पॉइंट पर कितना प्रोडक्शन है इसको शो कर रही है। A A dash firm A के लिए, B B dash firm B के लिए, ठीक है। इसके अलावा firm B cost is lower, ठीक है। यहाँ पर आप देख ही रहे हैं फर्म बी की जो कॉस्ट है प्रोडक्शन पॉइंट पर वो कम है, किसकी तुलना में, ए की तुलना में।
ठीक है। और जैसे जैसे आप इससे प्लांट से दूर जाते हैं तो कंज्यूमर को और ज़्यादा पे करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि इसमें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इंक्रीज हो रहा है। तो जैसे जैसे आप देखिए आगे बढ़ रहे हैं तो इसका फाइनल जो चार्ज है वो इस प्रोडक्शन पॉइंट के चार्ज से बढ़ता जा रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें क्या ऐड हो रहा है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ऐड हो रहा है। साथ ही the rising transportation cost is shown by, जो आपको यहाँ पर ये लाइन दिखाई दे रही है ना, इनको ये ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को शो कर रही है, जो बढ़ रहा है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इसमें ऐड हो चुका है, इसको शो कर रही है, ठीक है। जो दोनों ही डायरेक्शन में ए ए डैश और बी बी डैश से आगे की तरफ बढ़ गई है। इसीलिए आप कह सकते हैं कि at the point, at any point the price charge include a fixed plant cost and variable cost of transportation. देखिए जो ये प्लांट पे प्राइस होता है, प्राइस एट प्लांट, ये फिक्स होता है, और जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वेरिएबल है, वो बढ़ता है घटता है। एक सीक्वेंस में देखिए बढ़ रहा है और सीक्वेंस में घट रहा है, है ना। इसके अलावा आप देखें तो the boundary between the market area, दोनों फर्म के बीच में, दोनों फर्म के बीच में एक ऐसा पॉइंट होगा जहां पर दोनों ही क्षेत्रों से, क्षेत्रों में अगर आप जाएंगे, चाहे ए में चाहे बी में, एक ऐसा एरिया है जिसको आप एक्स बोल रहे हैं, तो चाहे आप इस एक्स वाले पॉइंट से ए पे लेने जाइए सामान, चाहे आप इससे सामान बी में लेने जाइए, दोनों तरफ आपको बराबर प्राइस देना पड़ेगा, बराबर खर्चा होगा आपका। और जो कंज्यूमर है वो इनडिफरेंट नहीं कर पाएगा to which firm they buy from, कहाँ से वो कुछ अपना सामान खरीदें, क्योंकि दोनों पर ही बराबर पैसा देना पड़ेगा। लेकिन ए का जो एक्वायरिंग एरिया है वो इतना है और बी का एक्वायरिंग एरिया आप देख रहे हैं इतना है। किसका ज़्यादा है? बी का ज़्यादा है। तो इससे आपको एक बात समझ में आनी चाहिए, अगर किसी भी फर्म की बाउंड्रीज उसके आसपास ही निर्भर करती, उसके आसपास ही है, देखो ए की बाउंड्री कहाँ तक है, केवल यहाँ तक है, ठीक है, ये इसकी बाउंड्रीज हैं। तो किसी भी प्रोडक्शन पॉइंट की बाउंड्रीज अगर उसके पास ही है तो वो उसके लिए नेगेटिव है, क्योंकि उतने ही पास के लोग उसे खरीदने के लिए आएंगे। और अगर किसी प्रोडक्शन पॉइंट की बाउंड्री उससे बहुत ज़्यादा दूर दूर है तो वो उसके लिए एक पॉजिटिव पॉइंट है, क्योंकि बहुत दूर के लोग, इसका मतलब है उसे खरीदने के लिए आएंगे। अब इन्हीं सभी बातों के आधार पर ये जो Tord Palander हैं ये अपने पांच पॉसिबल लोकेशंस को बताते हैं जहां पर फर्म स्टेब्लिश हो सकती है, और ये इन फर्म को हम इन के माध्यम से समझेंगे, ठीक है। पहला देखिए, पहला ये पांच फर्म लिखे हुए, पांच इलस्ट्रेशन है इनके, तो मैं इनको पढ़ता जाऊंगा और आपको बताता जाऊंगा। देखिए A B C D E पांच है। तो पहला देखिए, पहला अज्यूम करते हैं वो दो फर्म है, दोनों के दो, दोनों का जो प्लांट प्राइस है वो इक्वल है और दोनों के दोनों का जो फ्रेट चार्ज है वो इक्वल है। फ्रेट चार्ज यानी transportation cost per unit distance के लिए उनका फ्रेट चार्ज इक्वल है और उनकी प्लांट पे प्राइस भी इक्वल है। यानी कि मान लीजिए प्लांट पे कॉस्ट उनकी पचास रुपये आती है और दोनों का फ्रेट कॉस्ट भी पचास रुपये आता है, सेम है।
तो इस कंडीशन में मार्केट एरिया बाउंड्री इनके बीच में होगी, इनकी जो बाउंड्री है इनके बीच में है, बिटवीन ए एंड बी। इसको आप इस तरीके से समझ सकते हैं। देखिए ये BP is equal to A B is equal to A B, A P sorry A P is equal to B P और A F is equal to B F लिखा हुआ है। ए पी का मतलब क्या है, ए और पी, ये ए पॉइंट का प्रोडक्शन कॉस्ट, बी पी का मतलब है बी फर्म का प्रोडक्शन कॉस्ट, ठीक है। पी का मतलब प्राइस, जो कॉस्ट है, price at plant A, price at plant B. तो ये दोनों के दोनों इक्वल हैं, आप देख ही रहे हैं दोनों के दोनों इक्वल हैं। और इनका जो फ्रेट कॉस्ट है यानी कि भाड़ा है, अगर आप ए पॉइंट का भाड़ा अगर देखें तो वो किसके बराबर है, तो वो बराबर है बी के, बी का भी भाड़ा इनके बराबर है। तो ये कहीं यहाँ पर ए और बी के बीच में यहाँ पर देखिए एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी, और ये जो पॉइंट होगा, मान लीजिए कि ये एक्स है, आपसे पूछ सकता है कभी कभी ऐसे भी, यहाँ पर आपको दे देगा एक्स, यहाँ पर दे देगा वाई, यहाँ पर दे देगा जेड, आपसे बोलेगा और यहाँ पर ये लिखा होगा। तो जब कभी भी देखिए A P is equal to B P और A F is equal to B F लिखा हो और इस तरीके का डायग्राम है, तो जहां पर भी पॉइंट्स इंटरसेक्ट करते हैं वही पॉइंट में बेस्ट लोकेशन है इंडस्ट्री के लिए। ये इनकी सेपरेशन लाइन है, जो बाउंड्रीज है, सॉरी आप कह सकते हैं कि ये बाउंड्री है किसी प्रोडक्शन पॉइंट की, ये बाउंड्री है जहां से खरीदने के लिए लोग ए पर भी जा सकते हैं और बी पर भी जा सकते हैं। तो यहाँ इनकी बाउंड्री लाइन क्या होगी, एक्स होगी, इसको ध्यान देना। लेकिन दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है, दूसरी कंडीशन ये हो सकती है जबकि A A P greater than B P, यानी कि ये पी माने क्या है, प्राइस है, एफ माने तो फ्रेट कॉस्ट है। तो देखिए आप ए का जो प्राइस है वो बी वाले फर्म की तुलना में ज्यादा है, दिख ही रहा है आपको ये ज्यादा है। और लेकिन और यहाँ यहाँ पर फ्रेट कॉस्ट भी ए का ज्यादा है, आप देख रहे हैं यहाँ पर इसका पॉइंट, ये जो फर्म ए है इसका जो भाड़ा है वो किसकी तुलना में, बी वाले की तुलना में ज्यादा है। तो आप कह सकते हैं कि A P greater than B P और A F greater than B F, है ना। तो इस कंडीशन में ये कहाँ पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे, तो आपको दिख रहा है कि ये जो इंटरसेक्ट करेंगे वो, इसको मैं जरा इरेज कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। चलिए इसके आगे देखते हैं हम। आ, देखो जब ग्रेटर देन इस तरीके से लिखा हुआ है इसका मतलब है कि ए का प्राइस ज्यादा है, दिख ही रहा है इसमें। और जब ए एफ का ग्रेटर देन लिखा हुआ है, देखिए यहाँ कितनी रैपिडली आगे बढ़ रहा है प्राइस, बी एफ में उतनी रैपिडली नहीं बढ़ रहा है। तो इन दोनों, ये दोनों कहाँ पर इंटरसेक्ट करेंगे, इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेंगे। और इंटरसेक्ट करने का मतलब क्या है वो मैंने आपको अभी पीछे एग्जांपल से समझाया था कि इस पॉइंट पर दोनों के दोनों का प्राइस, चाहे इस एक्स पॉइंट से बी पर आप सामान लेने जाओ चाहे आप ए पर सामान लेने जाओ, दोनों में आपको बराबर खर्चा करना होगा। ठीक है, तो ये अगर कहीं पर इक्वेशन लिखा हुआ है और आपसे पूछ रहा है कि बताइए ये है एक्स, ये मान लीजिए वाई, ये मान लीजिए जेड, जेड मान लीजिए इसको, कहाँ पर इनकी सेपरेशन बाउंड्री होगी, तो जहां पर दोनों के दोनों जो फ्रेट कॉस्ट के फाइनल चार्जेस हैं वो इंटरसेक्ट करेंगे, तो ये वाला पॉइंट रहेगा वाई, जहां पर ये सेपरेशन लाइन होगी, बाउंड्री लाइन होगी किसी फर्म की। ठीक है, इसके अलावा देखिए अगर कंडीशन ये होती है थर्ड, अगर एपी यानी कि प्राइस ए, ये जो फर्म ए है इसका प्लांट का प्राइस वो बी की तुलना में कम है, कम क्या बहुत कम है, देखिए ये किसका प्लांट का प्राइस ज्यादा है, ए का ज्यादा है, तो A is lesser than BP, AP lesser than lesser than BP, और ए का जो फ्रेट कॉस्ट है वो बी की तुलना में कम है, तो A F lesser than B F. देखिए कितनी रैपिडली आगे बढ़ रहा है, बहुत तेजी से इसका फ्रेट कॉस्ट भी बढ़ रहा है और इसका प्राइस तो पॉइंट पर है ही कम। तो इस कंडीशन में देखिए दो जगह पर ये इंटरसेक्ट करेगा। ठीक है, ये दो जगह पर इसको इंटरसेक्ट करता है, क्यों करता है उस बात को आप समझ जाएंगे अभी। ठीक है, इसको देखिए आप जरा, देखो जब बहुत तेजी से आगे बढ़ता है, अब मान लीजिए मैं एक लाइन यहाँ पर खींच दूं और दूसरी लाइन यहाँ पर खींच दूं, और अगर इसी तरीके से दूसरी लाइन भी खींची जाएगी इसी के समानांतर पैरेलल, तो ये इसको एक ही पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगी, है ना। लेकिन अगर इस तरीके से लाइन खींची जाए, इस तरीके से वर्टिकली बहुत स्पीड में इस दूसरी लाइन को बढ़ाया, तो ये दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगी। यानी कि इस कंडीशन में क्या होता है, इस कंडीशन में हो ये रहा है कि इसका जो प्राइस है, ठीक, जो बी वाला प्राइस है, बी का फ्रेट कॉस्ट यानी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वो बहुत तेजी से बढ़ रहा है, देख रहे हैं आप, इसीलिए ये ए के फ्रेट कॉस्ट को, ए एफ को दो जगह पे इंटरसेक्ट करता है। तो जहां जहां पर ये देखो ये इंटरसेक्ट करता है वही वही उसकी बाउंड्री बन जाएंगी। देखो बी की बाउंड्री कितनी है, ये बहुत कम है। अगर किसी फर्म की बाउंड्री उसके पास आ जाती है तो वो उसके लिए नेगेटिव पॉइंट होता है, इस बात को याद रखना। और ए का, और ए इसका काफी बड़ा एरिया एक्वायर कर लेता है, इस बात को भी ध्यान रखना। ए देखिए कितना बड़ा एरिया एक्वायर कर रहा है, इतना बड़ा एरिया एक्वायर कर रहा है, बल्कि इस पॉइंट से भी, इस पॉइंट से भी लोग यहाँ पर सामान लेने आ सकते हैं इस वाले फर्म से, और ए ने इस बड़े एरिया को एक्वायर कर लिया है। यहाँ पर बड़ा एरिया एक्वायर किसके द्वारा किया गया है, बी के द्वारा, और यहाँ पर दोनों का समान है, एक समान दोनों का एरिया बटा हुआ है। अब जरा हम इस चौथे लोकेशन पे आ जाते हैं, चौथी कंडीशन पे।
इसमें क्या कहा गया है, तो इसमें देखिए, इसमें आपको दिख रहा है कि ये ए है, ए का कम है प्राइस और बी का ज़्यादा है। इसमें आप इसको ध्यान दीजिएगा, A lesser than B, A P lesser than B P, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो ये लिखा हुआ है ना, इसको आप ये करेंगे, ठीक है, ए का प्राइस वो बी के प्राइस की तुलना में कम है, ठीक है, यहाँ पर प्राइस ज़्यादा है बी फर्म में, ठीक है, इसको आप ध्यान से देखें। तो इसलिए हमने A P lesser than B P किया है। लेकिन अगर फ्रेट कॉस्ट की बात करें तो फ्रेट कॉस्ट ए का ज़्यादा है, ये देखो ए का फ्रेट कॉस्ट ज़्यादा है, बहुत तेजी से बढ़ रहा है, इसलिए इस ये पिक्चर में क्योंकि मैंने डाउनलोड किया है इसलिए इसमें ये वाला चीज़ गलत है, ठीक है। ए का फ्रेट कॉस्ट बी के फ्रेट कॉस्ट की तुलना में ज़्यादा है, ठीक है, तो इसलिए हम कह सकते हैं A F greater than B F. अब अगर आप इस डायग्राम को देखेंगे और ये इक्वेशन आपको दे दी जाए तो आप I hope कि समझ पाएंगे, है ना। तो ए का जो फ्रेट कॉस्ट है वो फ्रेट कॉस्ट यानी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वो बी की तुलना में ज़्यादा है, क्योंकि बी का देखिए आप बहुत धीमे धीमे आगे बढ़ रहा है, जेंटल ही आगे बढ़ रहा है, और लेकिन ए का अगर आप देखें बहुत रैपिडली ऊपर बढ़ रहा है। तो ये बी के ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहा है, ये और ये। तो इसलिए ए का जो बाउंड्री लाइन बन गई है मार्केट एरिया की, वो इतनी बाउंड्री लाइन है इसकी। इसके बाहर से कोई अगर इसे खरीदने के लिए आएगा तो उसे घाटा होगा, इसकी बाउंड्री लाइन ये है। वहीं बी की बाउंड्री लाइन अगर आप देखें तो इतनी बड़ी उसकी बाउंड्री लाइन है, ठीक है। ये इसका ज्यादा फ्रेट कॉस्ट होने की वजह से इसका ज्यादा से ज्यादा एरिया एक्वायर कर लिया किसने, बी रीजन ने एक्वायर कर लिया है। और इसी का अगर आप देखें दूसरा रूप है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, इस कंडीशन को आप ये देख रहे हैं, आप यहाँ पर फ्रेट कॉस्ट कम है और यहाँ पर फ्रेट सॉरी प्राइस प्लांट पर ज्यादा है, लेकिन यहाँ पर फ्रेट कॉस्ट बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और यहाँ पर फ्रेट कॉस्ट बहुत जेंटल ही आगे बढ़ रहा है, क्योंकि बी फर्म में जो प्राइस है प्लांट का वो बहुत ज्यादा है और यहाँ पर प्लांट प्लांट का प्राइस बहुत कम है। देख रहे हैं यहाँ पर कितना बहुत ज्यादा डिफरेंस है। और यहाँ पर अगर बहुत धीरे धीरे भी करके प्लांट का ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ता है तो वह यहाँ पर बहुत तेजी से बढ़ने वाले ए पर बहुत तेजी से बढ़ने वाले ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को बराबर कर देता है। तो इसलिए आप इस वाले लोकेशन को कह सकते हैं कि ये AP is equal to BP और AF is equal to BF भी आप इसको कह सकते हैं। तो ये इनके पांच इलस्ट्रेशन हैं जहां पर इन्होंने बताई है कि क्या-क्या पॉसिबल लोकेशंस हो सकती हैं। I hope कि आपको ये पांचों इलस्ट्रेशन समझ में आ गई होंगी और इन्हीं को मैंने यहाँ पर इन पांच पॉइंट्स में लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ सकते हैं जिनको मैंने समझा दिया है। बाकी अगर आप चाहें पढ़ना है तो आप इसको पढ़ सकते हैं, इसको पढ़ लेना आप, ठीक है, हिंदी में भी लिखा हुआ है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट बातें इससे संबंधित लिखी गई हैं, इनको हम देखते हैं जो कि आपके काम की हैं। ये जो सिचुएशन आपको दी है जो कि हमने देखी अभी, इसमें थ्री डायमेंशनल मैनर में आप इसको देख सकते हैं। In three dimension The market area boundary, market के एरिया की जो बाउंड्री है, ये मार्केट एरिया है उसकी बाउंड्रीज हम देख रहे थे ना अभी डॉट डॉट वाली लाइन से, ये जो डॉट डॉट वाली लाइन आपको दिख रही है ये बाउंड्री है, ठीक है। इन बाउंड्रीज को Tord Palander ने नाम दिया है, क्या नाम दिया है बताइए? तो यहाँ पर नाम दिया आइसोटेंट्स। आइसोटेंट्स का मतलब है मार्केट एरिया बाउंड्री, इसको ध्यान रखना। ये एक फोकस पॉइंट बन जाता है जहां पर जो डिलीवर्ड प्राइस है from the producer are equal, ये वो पॉइंट होता है, अभी अभी मैंने आपको बताया आइसोटेंट्स, जहां पर चाहे आप बी पॉइंट से आइए चाहे ए पॉइंट से आइए, आपको बराबर मात्रा में जो प्राइस है वो किसको, ये आपका जो कंज्यूमर है उसको पे करना पड़ेगा, किसको, डिलीवर को, डिलीवरी जो चार्ज डिलीवर करने वाला है, ठीक है। और जो ग्रेडियंट है from delivered price from inverted conical surface at apex directly above the point of point representing the factory. इसके बाद ये कह रहा है यहाँ पर देखिए, और जो कारखाने के ऊपर आपको ये उल्टा शंकु के आकार का ये फ्रेट कॉस्ट को दर्शाता हुआ इलस्ट्रेशन दिखाई देगा कि कैसे करके प्लांट के प्रोडक्शन पॉइंट से आप दूर जाएंगे तो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ता रहेगा लगातार इस तरीके से, ठीक है। अब इस तर, इसके अनुसार इन्होंने तीन अपने जनरलाइजेशन नीचे बताए, तीन सामान्यकरण करके उन्होंने तीन कंडीशन में क्या क्या कहाँ कहाँ पर कैसे किस तरीके से होगा, बाउंड्री एरिया क्या रहेगा, इसके बारे में तीन जनरलाइजेशन उन्होंने बताए हैं। सबसे पहला कहता है अगर दो फर्म दोनों के दोनों का प्लांट प्राइस और ट्रांसपोर्टेशन रेट इक्वल है, देखो प्लांट पे प्राइस और ट्रांसपोर्टेशन रेट, फ्रेट रेट यानी कि वो इक्वल है, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, AP AP is equal to BP और AF is equal to BF, ऐसे करके लिख सकते हैं, करेक्ट है। तो इन दोनों के बीच में कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट करेगा, ये इनके बाउंड्री लाइन होगी। ये अगर इक्वल है तो boundary will be line perpendicular to the line joining the firm midway, तो कहाँ पर होगी, बिटवीन, उन दोनों के बीच में होगी कहीं ना कहीं मिडवे। अगर प्राइस इक्वल है लेकिन जो कॉस्ट है डिलीवरी की वो वेरी करती है, क्यों? क्योंकि उनकी जो फ्रेट रेट है वो हाई है, ठीक है। तो isotents will be circle round the factory with high freight rate. तो देखिए जो फ्रेट रेट है इसके चारों तरफ ये आइसोटेंट की लाइन घूमते रहेंगे। इसका मतलब क्या है, देखो अगर दोनों के प्लांट के प्राइस इक्वल हैं, ठीक, अगर दोनों के प्लांट के प्राइस इक्वल हैं लेकिन उनके फ्रेट रेट वेट जिस जिस प्लांट के फ्रेट रेट ज्यादा है उसके चारों तरफ क्या करेगी, फैक्ट्री के जो सर्कल है वो घूमता रहेगा, आइसोटेंट्स का सर्कल घूमता रहेगा। यानी कि इसका मतलब ये है, मान लीजिए इनका प्लांट पर प्राइस ये है, ये फर्म ए है, ये फर्म बी है, इनका फ्रेट रेट दोनों का इक्वल आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन जिसका ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ज्यादा होगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट देखिए इसका इतना है और इसका इतना है ऐसे, तो बताइए किसका ज्यादा है, तो अब जाहिर सी बात है बी का ज्यादा है, है ना। तो इस कंडीशन में तो आइसोटेंट्स क्या होंगी, आइसोटेंट्स बी पॉइंट के आसपास ही होंगी। यहाँ पर देखिए क्यों, क्योंकि आइसोटेंट्स क्या है, इनकी बाउंड्री लाइन है, बाउंड्री लाइन। अब इससे बहुत ज्यादा दूर से लोग नहीं खरीदने के लिए इसको आएंगे, तो आइसोटेंट्स इसके आसपास ही आ जाएंगे, जो इसके लिए नेगेटिव पॉइंट है। आइसोटेंट्स दूर दूर होनी चाहिए, इसका मतलब होता है कि वो बहुत दूर दूर से इस पे लोग खरीदने के लिए आ रहे हैं। अब नेक्स्ट इसमें क्या है, नेक्स्ट है कि if only transportation cost, transport rate are equal, the isotent will be a hyperbola concave toward the factory with the highest price. यानी कि कहने का मतलब यह है अगर केवल फर्म की दरें समान है तो जो आइसोटेंट होती हैं वो एक हाइपरबोला होती हैं और उच्चतम मूल्य के साथ कारखाने की की ओर अवतल होती हैं। ये तीसरा इनका इलस्ट्रेशन है। इसके बाद यहाँ पर ये लास्ट चीज बता रहा है कि जो साइज है, ठीक है, size of the market area that a firm control will influence the profit that it market. बाजार क्षेत्र का आकार, बाजार के क्षेत्र का आकार कितना होगा जो एक फर्म को फर्म नियंत्रित करता है, वह उस लाभ को प्रभावित करेगा जो इसे बनाता है। ठीक है, उत्पादन की जो प्रति यूनिट उत्पादन, उत्पादन के प्रति यूनिट और लाभ के लागत के साथ और बिक्री की मात्रा से संबंधित बाजार के क्षेत्र के आकार और कुल लाभ के साथ संयंत्र से दूरी एक कार्य बन जाता है जो एक फर्म अपने बाजार का विस्तार कर सकती है। इसके बारे में आपको सारी बात बता दी है। तो I hope कि आपको ये Tord Palander की थ्योरी समझ में आ गई होगी, है ना। इसी तरीके की अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जिसमें हम किसी और थ्योरी के बारे में डिस्कशन करेंगे। आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताना कि आपको ये समझ में आई या नहीं आई। अगर कोई प्रॉब्लम है तो मैं नेक्स्ट वीडियो जब लेकर आऊँगा तो उसमें ही उस, इसकी प्रॉब्लम को समझा दूंगा। मैं अपने फीडबैक आप जरूर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।